नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं शुभम पांडे आज आप सबका आपके अपने चैनल definite classes फिर से स्वागत करता हूं और ये उम्मीद करता हूं आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और व्यस्त होंगे। दोस्तों, हम लोगों का जो सफ़र है वो पहुंच चुका है DELHI SULTANATE के आखिरी वंश पे, जिसको हम लोग जानते हैं लोदी वंश के नाम से। लोदी वंश को ही भारत का सर्वप्रथम अफगानी वंश भी कहते हैं, इस बात की भी हम लोगों ने चर्चा कर ली है। और जो आखिरी शख्सियत हम लोगों ने कल बात की, जो कि लोदी वंश का सबसे महान और योग्य शासक कहलाता है, योग्य सुल्तान है, वह था सिकंदर लोधी। हम लोगों ने सिकंदर लोधी की भी कल बात कर ली थी, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उससे बनते हैं उसकी भी हम लोगों ने डिस्कशन कर लिया था। और इसी क्रम में हम लोग पहुंच चुके थे दोस्तों 1517 तक। 1517 ये एक ऐसा समय काल है जब क्या होगा, सिकंदर लोधी की मृत्यु होगी, वह मरेगा। जब वो मरेगा तो आगे DELHI SULTANATE में लोधी वंश जो चलता रहेगा उसको भी तो कोई संभालने वाला चाहिए। तो उसको संभालने के लिए अगला ही शासक कौन बनेगा, सिकंदर लोधी का बेटा, जिसको हम जानते हैं ibrahim lodi के नाम से। किस नाम से जानते हैं दोस्तों? ibrahim lodi. ये जो ibrahim lodi था, इसका जो पिता था जितना वो महान और योग्य था, ये उसका जस्ट अपोजिट था। ibrahim lodi उतना ही नालायक और अयोग्य शासक माना गया इतिहासकारों द्वारा, और इससे इसके साम्राज्य वाले भी लोग खुश नहीं थे। क्यों नहीं खुश थे, इन सब बातों पे हमें चर्चा करनी है दोस्तों। ibrahim lodi, अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा है दोस्तों, कल के वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से जाकर उस वीडियो को ज़रूर देखें। सिकंदर लोधी काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के दृष्टि से। अब चलिए, यानी जब सिकंदर लोधी 1517 में मरेगा तो 1517 में लोदी वंश की गद्दी पे कौन काबिज होगा, ibrahim lodi होगा। और इसका जो समय काल चलेगा दोस्तों, वह चलेगा 1526 तक। यहाँ तक मेरे समझ से आपको अभी कोई दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। इंपॉर्टेंट है ibrahim lodi भी, क्यों इंपॉर्टेंट है, इस सब बातों की हमें चर्चा करनी है और कैसे सवाल बनते हैं, एकदम डिस्क्रिप्टिव मैनर में हम लोग को पुराने अंदाज में ही चीज़ों को समझना है। चलिए, ibrahim lodi मैंने अभी बताया, जितना इसका पिता महान और योग्य शासक था, उतना ही ज़्यादा ये अयोग्य और नालायक शासक था। ये इतिहासकार कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि सिकंदर लोधी ने जो भी पॉलिसी शुरुआत की थी, जो भी कार्य किया था जनता और साम्राज्य की भलाई के लिए, उन सब कार्यों पे ये रोक लगा डालेगा। यानी अपने पिता के हर कार्य, जो भी अच्छे कार्य थे, जो इससे बन पा रहे थे, उन पे क्या किया, इसने रोक लगा दिया और अपने तरफ से भी कोई नई पॉलिसी इसने स्टार्ट नहीं की जिससे जनता का भला हो सके। इस वजह से इतिहासकार इसको नालायक और अयोग्य शासक मानते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये बनेगा लास्ट सुल्तान ऑफ इंडिया। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इससे आता है वह यही आता है कि लास्ट सुल्तान ऑफ इंडिया किसको कहते हैं, तो आप बोलेंगे लास्ट सुल्तान ऑफ इंडिया कौन है, Ibrahim Lodi, last sultan of India. ऐसा इसको क्यों कहा गया? क्योंकि देखिए 1526 में जब ये मरेगा तो 1526 में क्या होगा? DELHI SULTANATE का अंत भी होगा। हम लोग इतना सफ़र तय कर चुके हैं दोस्तों 1206 से 1526 तक का, यानी जैसे ही ये मरेगा DELHI SULTANATE क्या होने वाली है, अब ख़त्म होने वाली है और अब शुरुआत होने वाला है क्या दोस्तों, मुग़ल साम्राज्य, मुग़ल डायनेस्टी। कैसे होंगी चीज़ें, क्या ऐसी चीज़ें हो गई जिसकी वजह से DELHI SULTANATE का अंत हो गया, इन सब चीज़ों पे हमें गौर करना है। लास्ट सुल्तान ऑफ इंडिया नाम से अगर कभी भी सवाल आए तो आप बोलेंगे ibrahim lodi। First sultan of India अगर नाम से सवाल आता है तो आप जानते हैं किसका नाम आएगा, इल्तुतमिश का आएगा। इन सब बातों का हम लोगों ने जिक्र किया था। DELHI SULTANATE में कौन से ऐसे दो शासक हैं जिन्होंने सुल्तान की उपाधि नहीं ली, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका भी हम लोगों ने डिस्कशन किया है। सबसे पहला कुतुबुद्दीन ऐबक था और जो आखिरी इंसान या सेकंड इंसान था जिसने सुल्तान की उपाधि नहीं ली थी वह था आपका खिज्र खान। इस बात की भी हम लोगों ने जानकारी ले रखी है दोस्तों, ये सब बातें पुरानी हैं। अब चलिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे ये बना। अब चलिए आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। ये इकलौता ऐसा सुल्तान है, ये इकलौता ऐसा सुल्तान है जो बैटल में मारा जाएगा, लड़ाई करते हुए मारे जाने वाला इकलौता ऐसा सुल्तान, एकमात्र ऐसा सुल्तान कौन है? ibrahim lodi। ये भी सवाल पूछा जाता है कि एकमात्र ऐसा कौन सा सुल्तान था जो बैटल में मारा गया था, लड़ाई करते समय युद्ध में ही मारा गया था, तो आपका जवाब होगा ibrahim lodi। एकमात्र ऐसा सुल्तान, ऐसा सुल्तान जो युद्ध के समय मारा गया, जो बैटल में मारा गया। यानी अभी तक DELHI SULTANATE में हम लोगों ने जितना पढ़ा है दोस्तों, जितने भी शासक और जितने भी सुल्तानों के बारे में पढ़ा, सब के सब कोई भी बैटल में नहीं मारे गए थे, एकमात्र ये सुल्तान था। इसने 1517 में जैसे ही ये गद्दी पे काबिज हुआ, अटैक किया कहाँ पे? राजपूतों के ऊपर। और कहाँ के राजपूतों के ऊपर? राजस्थान के। ठीक है दोस्तों, राजपूत ऑन राजस्थान। अब जब ये अटैक किया तो उस समय वहाँ का रूलर जो हुआ करता था वह था दोस्तों राणा सांगा। राणा सांगा कहाँ का रूलर था? मेवाड़ का रूलर था। और राणा सांगा का ही ओरिजिनल नेम कभी-कभी पूछ लिया जाता है तो इसका एक्चुअल नेम ही कहलाता है दोस्तों संग्राम सिंह। संग्राम सिंह को ही राणा सांगा के भी नाम से जाना जाता है। और ये जो युद्ध हुआ इन दोनों के बीच, ibrahim lodi और राणा सांगा के बीच, इसी युद्ध को हम लोग जानते हैं बैटल ऑफ घतोली या बैटल ऑफ खतौली। देखिए कुछ जगहों पे खतौली लिखा मिलता है, कुछ जगहों पे घटौली लिखा मिलता है, तो दोनों ही जवाब में आप यही बोलेंगे कि राणा सांगा और ibrahim lodi के बीच ये युद्ध हुआ था। कब हुआ था? 1517 में हुआ था। मैं लिख देता हूँ बैटल ऑफ घटोली और खतौली, बैटल ऑफ घटोली ऑब्लिक खतौली। ठीक दोस्तों, यहाँ तक मेरे समझ से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, और इसका रिजल्ट क्या निकला? राणा सांगा जो था हरा देगा ibrahim lodi को, डिफीट कर देगा, पराजित कर देगा। अब देखिए, जब 1517 में ये चीज़ें हुई, ये आप अपने आक्रमण कर ही रहा था, रेगुलर बेस पे आक्रमण कर रहा था, लेकिन हर बार डिफीटेड हो जाता था। जो सबसे ऐतिहासिक चीज़ इसने की, जो पूरा इतिहास को बदल के रख दिया, DELHI SULTANATE के अंत का कारण बना, वही बना दोस्तों 1526 का युद्ध। और 1526 का जो युद्ध हुआ दोस्तों, वह हुआ किसके किसके बीच? ibrahim lodi और बाबर के बीच। और ये सबसे ऐतिहासिक हुआ। इसका डेट भी पूछ लिया जाता है कभी-कभी दोस्तों, तो इसकी डेट को भी आपको याद रखना पड़ेगा। इसका डेट था 21 अप्रैल 1526। 21 अप्रैल 1526 को क्या होगा दोस्तों? फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, प्रथम युद्ध पानीपत का, यानी प्रथम पानीपत का युद्ध कब हुआ? 21 अप्रैल 1526 पे, फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत। और यह ऐतिहासिक युद्ध माना गया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसने इतिहास को पूरा बदल के रख दिया। क्यों बदल के रख दिया? क्योंकि यही युद्ध रीजन बना, यही युद्ध कारण बना DELHI SULTANATE के अंत का। और यह युद्ध किसके किसके बीच हुआ? इंपॉर्टेंट सवाल, तो ibrahim lodi और बाबर के बीच। और इसी युद्ध में, इसी युद्ध में क्या होगा दोस्तों? ibrahim lodi मारा जाएगा, बाबर द्वारा पराजित किया जाएगा और बाद में ibrahim lodi को मार दिया जाएगा बाबर द्वारा। और फिर नए वंश की शुरुआत होगी, नए साम्राज्य की ही शुरुआत हो जाएगी और भारत में DELHI SULTANATE का अंत करेगा बाबर और नया साम्राज्य शुरुआत करेगा, जिसको हम लोग जानते हैं मुगल साम्राज्य के नाम से, मुगल डायनेस्टी के नाम से। और इसी के साथ दोस्तों DELHI SULTANATE से जितने भी इम्पोर्टेंट सवाल आते हैं और जो भी हम लोग को इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट चीज़ों को ध्यान रखना था, आज समाप्त हो गया। हम लोगों ने पूरा अपना सफ़र तय कर लिया 1206 से 1526 तक। आपको DELHI SULTANATE नाम से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें आप जाके DELHI SULTANATE के तमाम वीडियो एकदम स्टार्टिंग से देख सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपने कोई भी वीडियो मिस किया है तो शुरुआत से वीडियो को देखें, क्योंकि एक कहानी की तरह और कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ से निकलते हैं, इन सब बातों का हर वीडियो में जिक्र किया गया है। तो आप एकदम लाइन बाय लाइन जैसे वीडियो पड़ी हुई है, लेक्चर मैंने डाल रखा है कि lecture 1, lecture 2, lecture 3, इस हिसाब से आप line by line regular base पे वीडियो को देखते रहें ताकि आपके DELHI SULTANATE में अब कोई भी सवाल न फंसे। और मैं आपके बीच जल्दी ही DELHI SULTANATE से और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की श्रृंखला लेके आने वाला हूं। दो आ चुके हैं, दो वीडियो उसके लिए अपलोड किए जा चुके हैं, बाकी और टाइम पे टाइम DELHI SULTANATE के ऊपर और भी सवाल जो भी इंपॉर्टेंट हैं अलग-अलग तमाम एग्जामों में आए हैं, उस सब के सब आपके बीच रखे जाएंगे। दोस्तों DELHI SULTANATE का आज अंत हो गया, अब हम लोग को शुरुआत करनी है मुगल साम्राज्य की, मुगल डायनेस्टी की। बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से, बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन मुगल डायनेस्टी से आपको देखने को मिलने वाले हैं। और इसी के साथ में दोस्तों आपको ये ज़रूर कहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल के बारे में लोगों को जानकारी शेयर करें ताकि ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और इसी के साथ मैं वीडियो को विराम देता हूँ दोस्तों, धन्यवाद।